तो है गाई वेलकम बैक तो आवर यूट्यूब चैनल और वेलकम तो माइ न्यू वीडियो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के उपर मंडे के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे सपोर्ट रजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशन्स में और क्या क्या हो सकता है इन सब के उपर आज हम लोग इस वीडियो में डिसकेशन करने वाले हैं तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स टाइम देख रहें उन लोग को मैं बताना चाहूंगी मैं इस चै वीडियोस मिलेंगे एक्स्ट्रा गाइडन्स मिलेगा तो ये सारी की सारी आपको इन्फोर्मेशन एक जगा पही मिलने वाली है जो की मेरे चैनल के उपर है तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोडिफिकेशन क प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए और अगर आपने अभी तक चैनल मेंबर्शिप जॉइन नहीं की है तो जल्दी से जॉइन कर लो चैनल मेंबर्शिप के अंदर आपको एक्स्ट्रा बेनेफिट्स मिलते हैं जैसे कि मैं रोज स्टॉक रिकमेंडेशन्स टालती हूँ साथ ही शॉट तम के लिए लॉंग तम के लिए कौनसे स्टॉक आपको आपके पोर्टफोलियो में आड करने चाहिए इसके बारे में भी जानकारी देती हूँ और अगर आप प्लैटिनम मेंबर्शिप लेते हो तो आपको एक चार्ट भी बनाके रोज रात को आपको नेक्स डे के लिए मिल जाता है तो यह सारे के सारे बेनेफिट्स मिलते हैं साथ ही आप अपने क्वेरी जो है वो मुझे पूछ सकते हो तो अग भी इसी वक्त चैनल मेंबर्शिप जॉइन करना मत भूलिएगा नीचे डिस्क्रिप करना थी मैंने यहां पर एक और ऑप्शन दिया हुआ है प्लाटिनम मेंबर्शिप के लिए जिनके पास क्रडिट कार्ड नहीं है वो डिरेक्ली क्यूर कोड स्कैन करके मुझे पैसे भेज सकते हो और अपना जो परसनल वाट्साप कॉंटेक है वो मुझे मेल कर दो ताकि मै आपको मेरे परसनल वाट्साप पे अड़ कर सकूँ और अगर आप 6 मन्त के लिए मेंबर्शिप लेते हो प्लाटिनम तो आपको सिर्फ और सिर्फ 4,999 ही पे करना है तो जैसे ठीक लगता है वैसे मेंबर्शिप जॉइन कर लो अभी हम लोग चालू करते हमारा आज का वीड से बात की थी 15,900,950 तक जाने की निफ्टी के और आज आप देख सकते हो 890 तक का निफ्टी ने हाइ किया तो किसी ने तो कमेंट में पूछ बोला था कुछ कमेंट की थी कि आप पहले बोल रहे थे निफ्टी जाएगा नीचे अभी आप एक दिन में बोल रहे हो 15,900 के पा मैं आप से डिसकस करती हूँ अभी एक दिन में मार्केट गिरावट भी दिखा था है और नेक्स डे पे भी हमें एक अच्छा बाउंस बैग भी देखने को मिलता है मार्केट के अंदर तो यह हम लोग नहीं कह सकते किसी अनलिसिस्ट को कि आपने एक दिन पहले कहा गिराव लेकिर मैंने कल क्या बात कही थी कि निफ्टी क्लोजिंग बेसिस के उपर जब तक 800 का लेवल होल्ड रख रहा है निफ्टी पॉजिटिव रहेगा शौट टम के लिए फिर से एक बारी बाउंस बैक लेगा 900-950 के जोन में वही एक और बात मैंने आप से कही थी कि अगर ड पॉसिबलिटीज है निफ्टी के गिरावट के इंट्राडे गिरावट की वो भी मैंने कहा था 710 तक ही पॉसिबल है तो आज हमने देखा निफ्टी ने 15,780 का सपोर्ट हलका सा तोड़ा लेकिन वहां से फिर से हमें एक बाइंग आती हुई दिखाई थी जिसने निफ्ट को 15,890 तक लेके लिया और अभी विलाल क्लोजिंग बेसिस के ओपर 15,856 के पास क्लोजिंग मिली है लेकिर अगर कैंडल की बात करें तो कैंडल जो है वो इतनी बड़िया भी नहीं है जितना हम लोग बोल रहे हैं कि यहां से निफ्टी के चांसिस है बाउंस बैक के तो अ और इसी कैंडल के रेंज में निफ्टी हमें इस वीक भी गूमता हुआ दिखाई दिया बले ही इस वीक जो पिछले वीक का लो था वो इस वीक में निफ्टी ने तोड़ दिया था लेकिन अभी फिलहाल एक पॉजिट्यू कैंडल जो है वो वीकली बेसिस के उपर फॉर्म और मैंने ये भी कहा था कि एक्सपाईरी के दिन के उपर आप भरोसा मत कीजेगा अगर नेक्स ते यानि के फ्राइडे को भी निफ्टी आट सो आट सो पचास या फिर आट सो पचास के उपर की क्लोजिंग देता है तो हम लोग इस तेजी पर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि ए आज फ्राइडे को निफ्टी ने 856 के पास closing दी है जो कि resistance जोन था 800 और 850 का उसके उपर की closing दी है अब यह मंडे की अगर बात करें तो मंडे को अगर निफ्टी 880 के उपर gap up opening करता है या फिर 900 के उपर करता है तो यहां से निफ्टी एक बारी 92930 के zone में जाता हुआ दिखा ही देगा वही जैसे मैंने आपको पहले भी कहा है 900 920 यह resistance आप ध्यान में रखिएगा यहां से एक गिरावट भी देखने को मिल सकती है 810 780 और 700 के zone में downside की अगर मैं बात करूं तो देखिए जैसे मैंने आपसे कहा है कि 600 और 700 यह zone बहुत important है अभी निफ्टी अगर 600 और 700 को अच्छे से hold रख रहा है तो यहां से निफ्टी हमें आगे आने वाले week के अंदर 15600 से लेके 15,950 और 16,000 तक के levels जो है वो दिखा सकता है तो यह एक ब downside दोनों की possibilities बता दी है वही अगर 600 break होता है तो यहां से lower side में निफ्टी हमें जादा जाता हुआ दिखाई दे सकता है फिर निफ्टी साड़े 400 और 400 तक भी गिर सकता है तो अभी हम लोग एक बार option chain data के उपर नजर डालते हैं तो अभी मेरे सामने निफ्टी का option chain data है तो अगर देखें निफ्टी के लिए call side में सबसे जादा open interest जो है वो 16,000 के उपर बना हुआ है और आज सबसे जादा adding भी हमें इसी level पे दिखाई दे रही है और 15,900 के उपर भी वही upside में भी देखें तो 16,200 के level तक हमें contracts की writing भी दिखाई दे रही है तो यहां से लोग जो है वो upper side के लिए भागते हुए भी दिखाई दे रही है और PCR देखें तो 1.06 है तो यहां से निफ्टी के chances है फिर से एक बारी bounce back लेने के 16,000 के तरफ या फिर 15,950 के तरफ इस week के अंदर वही Monday की बात करें तो Monday निफ्टी हमें 15,750 से लेके 950 के range में रहता हुआ दिखाई दे सकता है पुट साइट में देखें तो सबसे जादा open interest जो बना हुआ है वो बना हुआ है 15,000 के उपर वही second highest जो open interest है वो 15,800 के उपर है वही put writing सबसे जादा हमें 15,800 के उपर दिखाई दे रही है तो 15,800 का level Monday के लिए important level रहेगा अगर निफ्टी इस level से नीचे 15 से 30 minute के लिए रुकता है और bearish candles form होती है जादा से जादा तो यहां से निफ्टी हमें 700 और 750 के zone में जाता हुआ दिखाई दे सकता है तो अभी option chain data भी हमने देख लिया है तो चलते अभी chart के उपर निफ्टी के important support देखने तो यहां से first important support रहेगा 15,840 का level अगर यह break होता है तो निफ्टी हमें 15,810 and 15,780 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा अगर 780 break होगा तो यहां से बहुत गिरावट तो निफ्टी के अंदर आते हुए देख सकते हैं जो निफ्टी को 750 और 710 तक भी गिरा देगी अपसाइट की बात करें तो अपसाइट के लिए एक resistance है important वो है 880 का level अगर निफ्टी 880 के ऊपर 30 से 40 मिनिट के लिए रुकता है और वो भी positive candle form होती है तो यहां से निफ्टी हमें 15,920 तक बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है अगर 15,920 भी पार कर लिया तो यहां से 950 और 960 के जोन में निफ्टी हमें बढ़ता हुआ दिखाई देगा अगर gap of opening होती है वो भी मैंने आपको possibilities बता दी है gap down होती है 800-780 से नीचे होती है तो आपको देखना होगा निफ्टी 780 या फिर 800 के नीचे 15 से 30 मिनिट के लिए कौन सी candles जादा बना रहा है अगर bearish जादा होती है तो यहां से निफ्टी अपने support के पास जाएगा और वहां से हमें एक buying आती हुई निफ्टी के अंदर दिखाई दे सकती है तो अभी option chain data और chart analysis हो गया है निफ्टी क तो अभी चलते हैं bank nifty के उपर तो bank nifty की closing कहा पर आई है तो 35,34 के पास nifty bank आज बंद हुआ है निफ्टी bank ने फिर से एक बारी 35,000 का level closing basis के उपर hold रखा हुआ हमें दिखाई दे रहा है और 300-300 points चड़कर nifty bank जो है वो आज बंद हुआ है तो अभी यहां से आगे की बात क तो देखिए निफ्टी bank के बारे में मैंने आपसे पहले भी कहा है कि निफ्टी bank को important है 35,500 के उपर stable होना अगर इस level के उपर निफ्टी bank stable हो जाता है तो यहां से possibilities है upside की अभी विलाल निफ्टी bank ने slow से हमें एक recovery तो दिखाई है लेकिन अभी भी थोड़ी गिरावट जो 35,080 या फिर 35,100 इस level के उपर intraday में भी sustain कर लेता है तो हम लोग यहां से upside के levels जो है वो निफ्टी bank के अंदर फिर देख सकते हैं वही option chain data अगर देखें निफ्टी bank का तो अभी मेरे सामने निफ्टी bank का option chain data है call side में सबसे जादा open interest जो बना है वो 36,000 के उपर है bank निफ्टी के अंदर वही सारी बाते हैं जो मैंने आपको पहले भी बताई है 36,000 का level जब तक पार नहीं होता है upside के possibilities ही नहीं है और मैंने आपको दो से तीन session पहले एक range भी बताई थी 34,000 और 36,000 के बीच में निफ्टी बैंक हमें रहता हुआ दिखाई दे सकता है अभी अगर downside के लिए 34,000 के पास जाता है तो यहाँ से chances है फिर से एक बारी bounce back के लेकिन अभी 35,000 का level hold हो गया है निफ्टी बैंक के अंदर मंडे को अगर निफ्टी बैंक 35,000 और 100 के उपर sustain कर लेता है तो 35,300 और 400 के तरफ movement हमें निफ्टी बैंक दिखा सकता है put site में देखे तो सबसे ज़्यादा open interest जो बना हुआ है वो 35,000 के level के उपर है और second highest 34,500 के उपर put site में सबसे ज़्यादा आज writing कहा पे हुई है तो 34,500 और 34,800 के उपर हमें सबसे ज़्यादा writing जो है वो put site में दिखाई दे रही है तो अभी अगर हम लोग बात करें important support की तो फिलहाल 34,500 और 34,000 ये दो levels आप ध्यान में रखिएगा nifty bank के लिए और इन दोनों levels के पास से हमें bounce back मिल सकता है और अगर गिरावट भी होती है तो 34,000 break होने के बाद ही हमें और 1000 points की गिरावट nifty bank के अंदर देखने को मिल सकती ह तो nifty bank के लिए important support और resistance के levels क्या रहेंगे तो first important support रहेगा 34,000 850 का level अगर nifty bank इस level को break करता है या फिर इससे नीचे फिसल जाता है तो यहां से 34,000 610 और 34,000 450 तक की गिरावट हम लोग nifty bank के अंदर फिर देख सकते हैं अपसाइट की बात करें तो अपसाइट के लिए first resistance 35,100 का level रहेगा अगर इसको पार कर लिया तो next resistance रहेगा 35,350 and 35,510 का level यह important support और resistance के levels और nifty bank के लिए तो जो भी levels बताएं हैं अपने चार्ट के उपर mark कीजेगा आपको trading के वक्त definitely helpful होगा और कुछ भी doubt रहेगा तो आप म अगर आपने अभी तक मुझे टेलीग्राम के उपर जॉइन नहीं किया है तो जल्दी से कर लो नीचे description box में मैंने टेलीग्राम चैनल की link आपको provide कर दी है सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक like जरूर कर देना वीडियो अगर बहुत जदा अच्छा लगा है तो share कर देना अपने friends family के साथ जिनको भी ये video useful है उन सब के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना और उन सब को कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए so thank you very much for watching this video मैं मिलोंगे आपसे next video में till then bye take care and trade carefully